सरकातार घटनाएं हो रही है और ये घटनाएं जो हो रही है वो सरकार की नाकामी की बज़े से हो रही है सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए इंकाउंटर कर रही है encounter नई परिवाशा में half encounter और भी कई परिवाशा हैं जो सरकार ने बनाई है अगर encounter से ही loin order बहतर हो रहा होता तो अभी उत्तवदेश कई आकड़ों में और प्रदेशों से अच्छा होता zero tolerance का नारा देने वाले उन्हें खुद अपने आप पर सोचना चाहिए ये administrative failure था सरकार का failure था कि जब वहाँ पर तै था पुलिस की जानकारी में था तो आखिकार आपने शानती पूर ढंक से क्यों नहीं प्रोसेशन को ले जाने दिया या उस कारक्यम को संपन क्यों नहीं करा पाई जो लोग एक शानती पूर तरीके से एक कस्वे गाउं का या आसपास के लोगों का कारक्यम शानती पूर से संपन नहीं करा पारेंगे उनसे लॉडर की क्या उम्मीद करेंगे आप और फिर ये encounter, half encounter ये डराने के लिए हैं आप मुझसे ना नाम बताते ना कुछ बताते तब भी मैं कह सकता था कि encounter किसका किया है इनों ने encounter करना और नफरत को बढ़ाबा देना ये सरकार को नया तरीका मिल गया है काम करने के ये अपनी सम नाकामी छेपा रहे हैं याद कीजिए उससे पहले दुनिया में कहीं ऐसा होता हो कि जब पहले encounter पर सवाल उठाओ मंगेश पर तो सरकार कहते हैं क्योंकि हमें balance करना है तो उसमें छत्रीय को भी मार दिया तो ये कहां का line order है कहां कि ये विवस्था है जहां पर आप balance करने के लिए किसी की जान ले रहे हैं और सरकार अपनी नाकामी चिपाने के लिए खासकर इस तरह के encounter कर रही है जो घटना हुई दुखत हुई जो घटना हुई दुखत थी और और ऐसी घटना समाज में न हो जो वहां पर failure था हमारे साथी ये पूछ रहे हैं कि आप क्या करते या क्या परिवार से मिलेंगे जो दुखी परिवार होगा उसको नियाए दिलाने के लिए हम लोग काम करेंगे लेकि सवाल ये वही खड़ा हो याता है कि सरकार की नजर में भेदवाब नहीं होना चीए सरकार जो अंग्रेजों ने कभी नारा दिया था डिवाइडन रूल सरकार उसी पर काम करेंगे डिवाइडन रूल ये आम लोग ये बात जानते हैं और आप तो पतकार ये वुद्जीवी है और पड़सी जिले का मामला है आप मुछ से बहतर जानते होंगे कि ये घटना हुई नहीं है घटना कराई गई है और कराई गई के लिए दोशी कौन होगा अगर जान गई है किसी की भी हम दुख में शामिल हो सकते हैं मुख्वंधी जी मिल सकते हैं लेकिन कराई किसने हैं इस पे आप लोग बहतर जानते होंगे यहां एक कोई पतकार ऐसा नहीं है जो न जानता हो कि यह घड़ना रोखी जा सकती थी किसी की जाननी जाती अगर जान गई है हम दुख माटने से जादा जो आज सरकार भी दुख माट रही है सरकार को इस बात पर दुख करना चाहता है गड़ना क्यों हो गई होनी नहीं चाहती सरस्तर फरास की बहन का कहना यह है कि कल पुलीस ने गरिफटार किया था और आज इंकाउंटर दिखाए नहीं थे वो कारे ले दिये कई इंफ्रसेक्चर के काम के सरकार ने लेकिन जो पुलीस का तरीका हो गया है जब कभी भी जहांच होगी बहुत से दोसी लोगों के खिलाब करवे होगी जेल भी जाएंगे और आपको तो वो दिन भी याद होगा जिस समय अखवार में निकला था है इसी प्रदेश के इसी सरकार के सबसे पहले डीजीपी उन्होंने कहा कि ये पुलीस जो आज इंकाउंटर कर रही है कल इनके साथ कोई ख़डा नहीं दिखाई देगा जो इनकी सरकार के पहले डीजीपी हो इनकाउंटर हो रही है कि ये जितने भी इनकाउंटर हो रही है इनकाउंटर नहीं है ये हएच्प्ध्य हो रही है इसी लिए उन्होंने कहा कि जो लोग इस Whenever आज एक दिन साथ कोई ख़डा नहीं होगा और मुझे सुनने में यहां तक आया है आप बहतर बताना इस बात को कि जिस वेक्ति ने पहला वीडियो वाइरल किया उस प्रसेशन का उस पतकार के हाथ या पैर में बहुत चोटे आई हैं उसमें बीजेपी के लोगों ने उसे बहुत मारा है अगर बीजेपी के लोग पतकार को मार रहे हैं या बीजेपी के लोग पतकार को जेल विजवारे जूटे मुकदमे में तो समझेए क्या छिपा रहे हैं कुछ तो छिपा रहे हैं ना मुख्यंती जी से जो मिलाया हो से क्या मुआपजा क्या नौकरी की बात करें हम अज़ा बताईए मुख्यंती जी के साथ जो दो घंटे वक्त गुजा रहा हो उन्हें तो सरकारी नौकरी देनी चीए और फिर जो फेक इंकाउंटर में निकलेंगे उनको क्या नौकरी देंगे क्या यह जो समाजवादियों ने काम किये हो उससे बहतर काम करके जनताओं को सुविदा देने का काम करेंगे यह आप मुझसे बहतर जो पुलिस के अधिकारी खड़े हैं उनसे चुपचा पूछ लेना और आप नाम डिस्क्लोज मत करना और यह पूछना कि किस सरकार में पुलिस के लिए काम अच्छे हुए